अंजले, अई अंजले, अई अंजले, मात तुम, तुम, वााााााा सबसे पहले इस वीडियो में एक बंदर बकरी की फीट पर सवार हो जाता है और फिरी में राइड करने लगता है जैसे मानो यहां पर इस बंदर के बाप का ही राज हो लेकिन यह बंदर यहां पर ही नहीं रुका क्योंकि इसके बाद भी इसने उल्टी सीधी कुरापाते करना सुरू कर दी और साथ में यह सरारती बंदर बकरी की पीट पर बेटे हुए दोसरे छोटे बकरे की पूँच भी खीजने लग जाता है दोस्तों यहां पर आप साथ तोर पर देखी सकते हैं कि बकरी के भागने के बाद भी यह बंदर नीचे नहीं उतरता है और चिपपक कर इसकी पीट पर ही बेटे रहता है वाकाई में जो भी हो इस बंदर ने तो मोजी कर दी अब अगली इस वीडियो को देखिए जहां पर यह बंदर कापी देर से इस चिकन के सामने उचल उचल कर नाच रहा है अब यहाँ पर इस बंदर के डांस करने का कारण क्या है इस बारे में तो हमें जानकारी नहीं है लेकिन बंदर जिस तरह नाच रहा है वाकई में कापी कमाल का लग रहा है दोस्तों बंदर का ये डांस हमें और आपको साइद पसंद आ रहा होगा लेकिन सामने वाले चिकन को इसका ये डांस कता ही पसंद नहीं आया क्योंकि उसने थोड़ी देर बाद इस बंदर के डांसे परिशानों कर इसे यहां से भगा दिया यहां पर आप देखेंगे कि एक बंदरों की टोली के बीच में एक केकड़ा फजाता है और केकड़े को देखते ही सबी बंदर हरकत में आ जाते हैं क्योंकि यह सबी बंदर बारी-बारी से इस केकड़े को छेड़ने लग जाते हैं और इस दोरान यह केकड़ा भी इनका कुछ नहीं भी गाड़ पाता है अब इन बंदरों की टोली को कौन समझाए कि वो कोई एलियन नहीं बलकि एक केकड़ा है यह बंदर भाई साब अपने हाथ में एक बलून पकड़की उसे अपने दातों से काड़ने की कोशिस कर रहे थी और यह अपनी इस कोशिस में कामयाब भी हो जाते हैं लेकिन इनके लिए दुक्की बात यह रहती है कि इनका जो बलून होता है वो कहीं गायव हो जाता है अब दोस्तों हम लोग तो इस बात को अच्छे से जानते हैं कि बलून का फूटने के बात क्या होता है पर इस बंदर को तो यह जादू से कम नहीं लग रहा है और इसी वज़े से ये बेचारा अपने हाथों में उसे ढूंड रहा है देखे इस बंदर को जो केसे इस कुटे से अपनी इज़त बचा रहा है अरे भाई जब इतनी सरम आ रही थी तो पेंटी पैन लेता यहां पर ये बंदर इस सक्सी जल्दी से केला चीन कर खाने की कोशिस करता है लेकिन इस दोरान ये कुछ ज़्यादा इपूर्ती दिखा देता है और वो कहते हैं ना कि जल्दी का काम सेतान का होता है और कुछ ऐसा यहां पर भी होता है क्योंकि बंदर के हाथ में केला बिलकुई भी नहीं लगता है और पता नहीं कहां गायब हो जाता है दोस्तों ये बंदर एक कोका कोला की बोतल को पकड़के उसे गटकने में जोटा हुआ था लेकिन इस दोरान इसके सामने एक दूसरा बंदर भी था जो भी अपनी इस्तिदारी मांग रहा था पर यहाँ पर साइध ये बंदर उसके साथ समझोता करने के लिए तेयार नहीं था और इसी वज़े से वो बंदर एक तरकीब लगाता है और ज्यों पहले वाला बंदर कोका कोला को पीने की कोशिस करता है तो दूसरे वाला बंदर उसे पीचे से पकड़के उल्टा कर देता है जिसके चलते सारा का सारा कोका कोला नीचे एक गड़े में आकर गिर जाता है और बेचारा पहले वाला बंदर तो कोका कोला को ढूंडता है रह जाता है और इसी बीच फाइदा उठाकर गड़े में भरेवे कोका कोला को दूसरे वाला बंदर गटक जाता है दोस्तो इस वीडियो के अंदर एक छोटा सा बंदर एक बड़े से ओरंगटान के मूँ से खाना चीनने की कोशिस कर रहा होता है लेकिन जनाब को अपनी इस गल्थी की सजा तुरंती मिल जाती है क्योंकि ये बड़ा सा ओरंगटान उसे पकड़ के अच्छा का सा सबक सिखा देता है अब हमें नहीं लगता कि कभी ये बंदर दुबारा किसी ओरंगटान से पंगा भी लेगा दोस्तो जब औरंगटान की बात हो रही है तो जरा इस वीडियो को भी देख लीजिए जिसमें घूमने गए एक टूरिस्ट का चस्मा एक औरंगटान की बाड़े में गिर जाता है और जूए बाड़े के अंदर चस्मा गिरता है तो तुरंटी ओरंगटान वहाँ पर आ जाता है और उस चस्में को उठाकर लगाने की कोशिज भी करता है और इस दौरान इस ओरंगटान को चस्में को लगाने में भी ज़ादा परेशानी नहीं होती है क्योंकि एक दो परियास के बाद इस बड़ी आसान इसे चस्में को अच्छे से लगा भी लेता है दोस्तो वेसे आपके समझदार औरंगटान पर क्या विचार है हमें कमेंट बोक्स के माद्यम से जरूर बताएगा इस गाड़ी का मालिक अपनी कार किसी से बंद करके जाना भूल जाता है और इसी बात का फाइदा उटा कर यहां पर कुछ बंदर आ जाते हैं और पिर आने के बाद बिना किसी रोक टोक की सीधा कार के अंदर गुजाते हैं और कार के अंदर पड़े सारे खाने को उठा कर बाहर आ जाते हैं वेसे दोस्तों कोका कोला पीने में ये बंदर भी कापी आगे हैं जो कि सबसे पहले तो पता नहीं कहां से एक कोका कोला की बोतल ले आता है और फिर बड़े इत्मिनां से आकर एक दिवार पर बेट जाता है और कोका कोला की घुटक खींचने लगता है परसाइद यहां पर इस बंदर को कोका कोला का स्वाद अच्छा नहीं लगा और इसी वज़े से एक दो घूट पीने के बाद यह कोका कोला की बोतल को निचे गिरा देता है अगली इस वीडियो में एक कुट्टा बंदर के सामने आकर उबासी लेने लगता है लेकिन इसकी उबासी की वज़े से सामने वाला बंदर परिशान हो जाता है और कुट्टे को यहां से जाने की चेताओनी देता है लेकिन यहां पर कुट्टे भाई साब भी सीधे तोर पर कहां जाने वाले थे यहने भी कुछ करने की चुलमची थी और इसी वज़े से कुट्टे की हरकत के चलते यहाँ पर बंदर का पारा चड़ जाता है और जिसके बाद वो अपने पास में पड़ी लकड़ी उठा लेता है और फिर कुट्टे की सिर पर एक जोड़दार सोट मार देता है लेकिन दोस्तों जो भी हो अब इस कुट्टे की अकल ठिकाने अच्छे से लगी गई होगी यहाँ पर एक कुट्टा बंदर के खाने को चुरा कर खाने लगता है जिस पर पहले तो यह बंदर इस कुट्टे को कुछ नहीं कता है लेकिन जब पानी सर्शियों पर जाने लगता है तो फिर बंदर अपना कमाल दिखाता है और पिर अपने इस किल के दम पर पिछले पेर पर लगातार थपड़ों की बरसात करता है लेकिन जब इसके बाद भी इसका मन नहीं भरता है तो फिर अपने आसपास पड़ी पोलीतिन को उठा कर कुट्टे के ओंपर फेकने लग जाता है। इन टाइगर के बच्चों को परिशान कर रहा है और बार बार पेड़ की टैनी से लटक कर इनके कभी कान कीशता है तो कभी फूँच या पिर कभी अन्य पाट को छूता है। दोस्तो हो सकता है आज की वीडियो में से आपने कुछ वीडियोस पहले भी देखी हो। लेकिन हम आपको बता दे जिस वीडियो में आपने इन वीडियोस को देखा है उसको दर असल यूट्यूब ने डिलिट कर दिया था और इसी वज़े से हमने आपको कुछ बेतरी इन वीडियो के लिप्स फिर से दिखा दिया। खेर जो भी हो आसा करते हैं आपको वीडियो जरूर पसंद आये होगी अगर हां तो वीडियो को लाइक जरूर करना तो जल्दी मिलते हैं एंगले वीडियो में एक नई टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई